Hello friends, स्वागत है आपका हमारी video में। आज मैंने बनाया है ये windmill का प्रोजेक्ट, windmill turbine भी इसे कहते हैं। तो आइए बनाते हैं, video को पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स हमने एक न्यूज़पेपर को फोल्ड कर कर इस तरह एक पाइप बना ली है और उसके ऊपर एक वाइट कलर का पेपर यूँ पेस्ट कर दिया है। और आगे से कुछ डेकोरेट करने के लिए मैं इसके ऊपर ब्लैक कलर की ये जो है पेपर स्ट्रिप्स कट करके इसके ऊपर इसे चिपका दूंगा। तो फ्रेंड्स आप video को लाइक कीजिएगा, अगर आपने subscribe नहीं किया प्लीज़ subscribe कीजिए। हमारे चैनल पे बहुत सी आर्ट क्राफ्ट के रिलेटेड, स्कूल प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड वीडियोस अवेलेबल हैं। तो इस तरह फ्रेंड्स मैं इसके ऊपर कट करके ये स्ट्रिप्स इसके ऊपर इस तरह वन बाय वन इस तरह चिपका दूंगा। और ये पहली स्ट्रिप देखिए इस तरह चिपका लेनी है हमने। आप चाहें तो ना भी चिपकाइए, ऐसे ही आप बना सकते हैं। और ये अब पूरी मैं इसके ऊपर ये लगा ली है मैंने। अब ये देखने में थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव और अच्छा लग रहा है। और अब हमें एक चाहिए फ्रेंड डीसी मोटर, एक हमें बैटरी चाहिए जो इस मोटर को रन करेगी, और एक हमें छोटी ये लाइट चाहिए जो बैटरी के साथ चलती है। इसके जो पॉइंट्स हैं नेगेटिव पॉजिटिव, आप एक बार चला कर देख लीजिए। हाँ जी ये बिल्कुल सही है, ये वाला नेगेटिव है और एक पॉजिटिव। इसी तरह मोटर के भी कनेक्शन चेक कर लीजिए। अगर ये उल्टी वायर लगती है तो कई बार ये नहीं जलता, अगर सही कनेक्शन होगा तो चलेगी, लेकिन मोटर जो है वो चल जाएगी दोनों साइड्स में। तो अगला स्टेप है फ्रेंड्स कि हमने एक cardboard के पीसेस कट करके इस तरह एक फ़ैन बना लिया है जिसके चार फ़ैन हैं, साइडों में चार पंख हैं। और अब इसके ऊपर हम इसे मोटर के ऊपर इस तरह इसे चिपका देंगे। और चिपकाने के लिए मैं यहाँ पे फ्रेंड्स यूज़ करूँगा ग्लू गन, क्योंकि इसके ऊपर फेविकॉल के साथ तो ये नहीं चिपकेगा। तो ग्लू गन काफ़ी इजी है, तो ग्लू गन लगा के और इसके ऊपर अब हम इसे पेस्ट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरह आराम से बिल्कुल सही डायरेक्शन में हम इसे चिपकाएंगे ताकि मूव करते हुए हिले नहीं। और ये इसके ऊपर देखिए अब कनेक्ट हो गया है। दो तीन सेकंड आप पकड़ के रखिए बिना हिलाए। अब देखिए इसके ऊपर ये इस तरह मूव हो रहा है, जैसे जैसे मोटर चलेगी ये पंख भी इसी तरह अपनी डायरेक्शन में घूमेगा। और आगे हमें एक ना हट चाहिए। ये हट बनाने की मैंने पूरी video बना रखी है, उसका लिंक मैं यहाँ पे ना डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगा। तो आप ये पूरा cardboard से, वेस्ट cardboard से ही बना रखी है पूरा ये हाउस, तो इसका लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और अगला स्टेप है फ्रेंड्स कि हमने अब ये जो हमारे पास छोटी लाइट है इसे हमने यहाँ पे घर के ऊपर इस तरह लगा देना है, ताकि जब ये हम बैटरी से ऑन करेंगे तो ये चलेगी।
और अगला स्टेप है फ्रेंड्स कि हमने जो ये पोल बनाया है, जो पाइप बनाई है न्यूज़पेपर के साथ, तो इसके ऊपर हमने कलर पेपर लगाया था ब्लैक कलर का। तो अब हमने क्या करना है, एक ना cardboard की शीट ले लेनी है। आप चाहें तो कोई पुराना डब्बा आपके पास होगा शूज़ का या कपड़े आप लाते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास एक cardboard का पीस है, मैं इसके ऊपर इसे ग्लू लगा के एक साइड पर इस तरह मैं यहाँ पे इसके ऊपर चिपका दूँगा। ग्लू स्टिक से मैंने, ग्लू गन से मैंने इसके ऊपर पेस्टिंग की है और अब ये देखिए यहाँ पर ये इस तरह फिक्स हो गया है। और अगला स्टेप है फ्रेंड्स कि हमने अब जो मोटर है उसे इसके ऊपर फिक्स करना है। तो पहले आप ग्लू गन के साथ थोड़ा सा ग्लू लगा लीजिए और उसके बाद हम इसके ऊपर लगा देंगे अपनी मोटर। और फ्रेंड्स आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने subscribe नहीं किया हमारा चैनल प्लीज़ subscribe कीजिए और हमारी वीडियो शेयर भी कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। और फ्रेंड्स अब हमारा जो मॉडल है ये बन के रेडी है, एकदम चल रहा है। इसमें आपको लाइट थोड़ी कम लग रही होगी क्योंकि रोशनी ज़्यादा है, लेकिन हमारी लाइट जल रही है और फ़ैन भी हमारा घूम रहा है, मोटर हमारी चल रही है, पीछे हमने कनेक्शन कर दिए हैं बैटरी के साथ। तो इस तरह आप ये मॉडल बना सकते हैं।